प्रदेश की आवैद मस्जित के खिलाफ पूरा हिमाचल एक जुट हो गया है पिश्रे दिनों शिमला में लोगों ने मस्जित के आवैद हिस्से को गिराने की मांग को लेकर प्रदेशन किया था और शिमला के लोगों के सब्र का बान कल तक टिका हुआ था क्योंकि शिमला अनगा निगम को लोगों ने कल तक कल टिमेटम तिया वहाई अब मंडी में भी आवैद मस्जित के खिलाफ लोग एक जुट हो गए है और वहाँ के आम लोगों ने आवैद निर्मान को तोड़ने की मांग की है सवाल है कि क्या आवाद मस्जिद के खिलाफ अब हिमाचर प्रांती शुरू हो गई है अब हिमाचर प्रदेश आवाद मस्जिदों को नहीं सहेगा अब हिमाचर प्रदेश राज की बदलती दिमोग्राफी के खिलाफ सर्कों पर उतर चुका है कुछ दिन पहले मस्जिद के अवैद निर्मार्ट के खिलाफ शिमला का गुसा देश ने देखा था अब मंडी में भी एक अवैद मस्जिद के खिलाफ लोगों ने अपनी आवाज बलंद कर दी है मंडी में भी लोगों ने अवैद मस्जिद के खिलाफ भज़गा कर फ्रशासन के सामने अपनी मांग रखी मंडी के जेल रोड पर बनी इसी मस्जिद के खिलाफ मंडी के लोग एक जुट होकर सड़कों पर उतर आये हैं लोगों का दावा है कि ये मस्जिद अवैद है बिना मनजूरी के इसे लोग निर्मार विभाग की जमीन पर बनाया गया है अब लोग नगर निगम से इस मस्जिद पर बुल्डोजर चलाने की मांग कर रहे हैं स्थानी ये लोगों का मानना है कि उनके लड़ाई मुसल्मानों के खिलाफ नहीं है बलकि जमीन पर अवैद अबज़े की है कौन कर रहा है इसे सड़ी अंतर इस दे बुमी की सांस्क्रिटिक बिबस्त मर्ला मारी जो डेमोग्राफिक को चेंज करने के लिए तो ये बख बोर्ड और इसलामिक सक्तियों का सड़ी अंतर है जबकि मारे स्थानिय मुसलिम बहुत अच्छे हैं ये हिंदू मुसलिम वाली लड़ाई नहीं है मस्जिद के अवैद निर्मान पे हमने ये रैली निकाली है इसके खिलाफ नगर निगम ने अभी तक कोई कारवाई नहीं की है आज हम 50 हैं कल हम 500 की तादात में होंगे मस्जिद के अवैद निर्मार के खिलाफ मंडी नगर निगम भी लाचार दिखा अब अवैद अतिक्रमन कब हटेगा कैसे हटेगा इसके लिए कमेटी वाला फॉर्मूला बना दिया गया है कमेटी जाज करेगी, रिपोर्ट देगी, फिर उस रिपोर्ट पर विचार होगा, उसके बाद जाकर कोई आक्शन होगा अब रिसेंटली आप कमेटी बनाएए हमने आज एक जो फिर मौके पर जाएगी कि क्या उन्होंने निर्मार को अभी जारी तुन रखा हुआ है धगर निगम के आश्वासन पर अब मंडी के लोगों को यकीन नहीं इसलिए उन्होंने दो दिनों का अल्टिमेटम मंडी नगर निगम को दिया है मंडी की मस्जिद को लेकर दो दिनों का अल्टिमेटम है तो शिमला की संजौली मस्जिद को लेकर अब अल्टिमेटन के सिर्फ 15 घंटे बचे हैं शिमला की संजौली मस्जित को लेकर हिंदू संगठनों ने नगर निगम को 11 सितंबर सुबह 11 बचे तक का अल्टिमेटम दिया था लेकिन मस्जित के अवैद हिस्से को नगर निगम नहीं तोड़ पाया जिसके बाद हिंदू संगठन तीसरी बार शिमला में प्रदर्शन करने जा रहे हैं माना जा रहा है कि ये प्रदर्शन पिछले प्रदर्शन से जादा बड़ा हो सकता है यहां पर एक बड़ा प्रदर्शन करने जा रहे हैं। हिंदू संगठनों के प्रदर्शन पर मस्जित कमिटी ने कहा कि प्रदर्शन करना हिंदू का अधिकार है। लोग हिमाचल सरकार पर दबाव में आने का आरोब लगा रहे हैं। विपक्ष न भी हिमाचल सरकार को नसीहत दी कि जन्ता की भावनाओं को देखकर फैसला करें। ये तो जन्ता भावनाओं से जुड़ा हुआ है। इसके लिए कारवाई करने का रास्ता क्या निकल सकता है, जल्दी निकल सकता है, तो मुझे लगता कि वह उचीत रहेगा। ये उचीत रेका। ये पाहँ हो को ये तो। एंकर रहेगा। ये पाल रहेगा varying कर रहें हो है, जरिए वे बचे रचूबुसक्ता रहेगाथ